इस शहर को हुआ क्या है? हर तरफ दुआ ही दुआ है. क्यों भई? ये गबस है? वो मेरी नहीं है. पकड़ा हुआ माल ना, हमेशा दोस्तों का ही होता है. दोस्तों आपका फिल्मी मेडिया चैनल में स्वागत है. इस वीजियो में हम बात करेंगे तारा सुतार्या और अहान शेट्टी स्टारर फिल्म तरप के 15 वे दिन के बॉक्स ओफिस कलेक्शन के बारे में. उससे पहले दोस्तों अगर आप फिल्मी मेडिया चैनल पर पहली बार आए हो तो फिल्मों के बॉक्स ओफिस रिपोर्ट जाने के लिए फिल्मी मेडिया चैनल को सब्सक्राइब कर ले. और वीडियो को लाइक कर दीजिए. दोस्तों वीडियो को स्किप न करे वीडियो को अंतक देखे. तो दोस्तों बिना टाइम रास्ट की एग वीडियो को शुरू करते हैं. दोस्तों आपको बता दू कि तरप मुवी में तारा सुतार्या और अहान शेट्टी के अलावा सि शेट्टी औरमेट साध भी मुख्य भूमिका में हैं। तारा सुतारिया और अहान शेट्टी स्टारल फिल्म तरप 3 दिसंबर से सिनेमा घरों में दिखाया जा रहा है। दोस्तों आपको बता दूं कि इस मुवी को इंडिया में 1656 स्क्रीन पर रिलीज किया गया था। जबकि ये मुवी ओवसीज में 451 स्क्रीन पर रिलीज हुई थी। तो दोस्तों इस तरह से तरप मुवी को वर्ल डवाई 2107 स्क्रीन पर रिलीज किया गया था। ये एक रोमांटिक एक्शन मुवी है। इस मुवी का निर्देशन मिलन लूथरिया ने की है। तरप मुवी की बजट की बात करें तो इस मुवी की बजट लगबग 20 करोड रुपए बताया जा रहा है। फिल्म के कलेक्शन की बात करें तो तरप मूवी बॉक्स ओफिस पर जबर्दस्ट प्रदर्शन कर रही है और यह मूवी पहले दिन बॉक्स ओफिस पर 4.5 लाख रुपए की कमाई कर ओपनिंग ली थी जबकि यह मूवी पहले वीक में 21.4 लाख रुपए का बिजनेस करने मे सफल रही है तो दोस्तों इस तरह से तरब मुवी का पहले 14 दिनों का इंडिया नग कलेक्शन 27 करोड़ 40 लाख रुपए हो गई है जब कि इस मुवी का अब तक का इंडिया ग्रॉस कलेक्शन 31 करोड़ 40 लाख रुपए रही है वही अगर बात करें इस मुवी के वर्ल 15 दिन लाख रुपए की कमाई करती हुई नजर आ रही है दोस्तों अगर आप तरब मुवी देख चुके हो तो आप हमें कमेंट करके बताए कि आपको ये मुवी कैसी लगी साथ ही साथ आपको कस की एक्टिंग सबसे ज्यादा अच्छी लगी दोस्तों इस वीडियो में ब करें शेर करें और फिल्मों के बॉक्स ओफिस रिपोर्ट जाने के लिए फिल्मी मेडिया चैनल को सब्सक्राइब करें दोस्तों वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद